नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने educational channel clear concepts of engineering में। तो दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं Hooke's Law के बारे में, तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये Hooke's Law स्टेट करती है कि जब भी हम अपनी बॉडी पे इस तरह से लोड अप्लाई करते हैं कि जो हमारी बॉडी रेजिस्टेंस ऑफर करती है अप्लाइड लोड के, या फिर कहें जो स्ट्रेस डेवलप करती है हमारी बॉडी अप्लाइड लोड के, वो क्या हो, एक सर्टेन लिमिट तक हो। और वो लिमिट कौन सी होती है दोस्तों, इलास्टिक लिमिट होती है, ठीक है। तो जो स्ट्रेस डेवलप कर रही है हमारी बॉडी अप्लाइड लोड के अगेंस्ट, और जो उसमें स्ट्रेन डेवलप हो रहा है, मीन्स जो डायमेंशनल चेंज हो रहा है उस स्ट्रेस के वजह से, उन दोनों का रेशियो क्या होता है दोस्तों, कांस्टेंट होता है, ठीक है। आइए दोस्तों इसकी डेफिनेशन भी पढ़ लेते हैं एक बार। तो दोस्तों Hooke's Law को हम इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं। It states that when the material is loaded such that the intensity of stress is within a certain limit, या कहें elastic limit, then the ratio of intensity of stress to the corresponding strain is constant, ठीक है। तो दोस्तों इससे क्या निष्कर्ष निकलता है हमारा कि विद इन इलास्टिक लिमिट जो हमारी स्ट्रेस की वैल्यू होगी वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी स्ट्रेन के, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों हम स्ट्रेस को सिग्मा या स्मॉल एफ लेटर से भी डिनोट करते हैं और स्ट्रेन को एप्सिलॉन से डिनोट करते हैं। तो दोस्तों ये क्या हो गया, आपस में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गए अकॉर्डिंग टू Hooke's Law. और दोस्तों इसको अगर हम फर्दर इवेल्युएट करेंगे तो क्या होगा हमारा, सिग्मा इज इक्वल्स टू में ई इंटू एप्सिलॉन। तो ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन हमारा हटा और ये हमारे पास एक कांस्टेंट आया, ठीक है दोस्तों। फिर ये एप्सिलॉन को हम डिनोमिनेटर में ले गए तो सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन, ठीक है, ये किसके इक्वल हुआ, इस कांस्टेंट के। और ये कांस्टेंट क्या कहलाता है हमारा, modulus of elasticity, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों जैसे कि आप इस फिगर में देख सकते हैं, इसमें Hooke's Law स्टेट करी गई है, स्ट्रेस और स्ट्रेन को क्या दिखा रखा है, directly proportional with the straight line, ठीक है। मीन्स जितना स्ट्रेस लग रहा है उतना ही हमारा क्या हो रहा है, स्ट्रेन डेवलप हो रहा है। सो आई होप दोस्तों आपको Hooke's Law समझ में आ चुकी होगी। हमारा नेक्स्ट जो टॉपिक होगा वो इलास्टिक कांस्टेंट से रिलेटेड होगा। और दोस्तों अगर आपको इस टॉपिक या किसी भी हमारे टॉपिक से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।